हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आपके D.El.Ed. 4th semester की हिंदी की क्लास में आज मैं आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर के आई हूँ, कारक व समास। ठीक है, आपकी हिंदी का जो सिलेबस है इस सेमेस्टर का, उसमें बहुत कम चीज़ें दी गई हैं, ज़्यादा ये चीज़ें नहीं दी हैं। बट अगर आप पेपर उठा के देखेंगे प्रीवियस ईयर के, तो आप देख पाएंगे कुछ ऐसे टॉपिक है जिनसे लगातार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे आपका उपसर्ग प्रत्यय हो गए, शब्द या वाक्य के भेद वगैरह हो गए, वहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो जितने भी एक्स्ट्रा या इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं आपके, वो सारे के सारे मैं करा दे रही हूँ। ठीक है, अलंकार वगैरह भी मैं करा दूँगी। शुरुआत करते हैं कारक से, और ये पूछा भी गया था आपसे 2019 में कि कारक किसे कहते हैं। तो कारक क्या होते हैं देख लीजिएगा, क्रिया के साथ जिनका सीधा संबंध होता है उसे कहा जाता है कारक। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोला कि राम ने रावण को मारा, क्रिया क्या है? मारा। ठीक है, और संबंध आप देखो, राम का भी संबंध है क्रिया से, रावण का भी संबंध है क्रिया से। ठीक है ना, तो राम ने रावण को मारा, किसने मारा? राम ने मारा, तो राम है यहाँ पर कर्ता कारक। किसको मारा? रावण को मारा, तो रावण यहाँ पर क्या हो गया? कर्म कारक हो गया। अब कहाँ पर कर्ता होगा, कहाँ पर कर्म होगा, तो इनके सामने जो चिन्ह लगे हुए हैं ये आपको बता देते हैं कि कौन सा कारक है। जैसे राम ने, राम के बाद ने आया, समझ जाइए कौन सा कारक, कर्ता कारक। रावण को मारा, को आ जाए तो वहां पर क्या हो जाएगा? कर्म कारक। मैं पुस्तक को पढ़ता हूँ, ये एक सेंटेंस मैंने दिया, मैं पुस्तक को पढ़ता हूँ, तो यहाँ पर कौन सा कारक है? तो देखो जो काम करने वाला है, मैं हूँ ना यहाँ पर, मैं के आगे ने तो ने, ने नहीं लगा, तो कैसे पहचानोगे? मोस्टली जो आपके कर्ता कारक होते हैं इसके आगे जो ने चिन्ह है इसका लोप हो जाता है। ठीक है, पर बाकी में आपको देखने को मिलेगा। तो मैं तो कर्ता कारक हो गया, पुस्तक को पढ़ता हूँ, तो पुस्तक के आगे क-, कौन सा चिन्ह है? को है, तो समझ जाइए कौन सा कारक है, कर्म कारक है। फिलहाल मैं आपको बस इतना समझाने का प्रयास कर रही हूँ कि कारक होते क्या हैं। तो कारक जो हैं वो ये बता, जिनका क्रिया से संबंध होता है वो कहलाते हैं कारक। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि आपको क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर पढ़नी पड़ेंगी। तो यहाँ देख लीजिएगा, सबसे पहले विभक्ति का ज्ञान होना है, जो संस्कृत में मैंने आपको पढ़ाई थी। कारक और कारक चिन्ह, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, पूछ लिए जाते हैं आपसे। जैसे बोला कि कर्ता कारक का चिन्ह बताओ, या फिर करण कारक का चिन्ह बताइए, या चिन्ह दे दिया आपको कि के लिए कारक चिन्ह किस कारक के लिए प्रयोग किया जाता है, तो आपका आंसर आना चाहिए संप्रदान कारक के लिए प्रयोग किया जाता है। ऐसे ही बोला कि अपादान कारक का चिन्ह क्या है, तो अपादान कारक का चिन्ह है से अलग होना। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, तो इसको हम एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले, सबसे पहले आएंगे हम किस पर, विभक्तियों पर। तो देखिएगा जो आपकी विभक्तियां होती हैं वो कितनी होती हैं, विभक्ति होती हैं सात, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। क्लियर। अब क्वेश्चन कैसे बनता है विभक्तियों से, ये पूछ लिया जाता है कि तृतीया विभक्ति किस कारक में प्रयोग की जाती है, तो करण कारक में।
द्वितीय विभक्ति किस कारक में प्रयोग की जाती है? तो कर्म कारक में। चतुर्थी विभक्ति किस कारक में प्रयोग की जाती है? तो संप्रदान कारक में। ऐसी पूछ ले सप्तमी विभक्ति किस कारक में प्रयोग की जाती है? तो अधिकरण कारक में। उल्टा भी पूछ सकते हैं, कैसे? कि संप्रदान कारक में कौन सी विभक्ति आती है? तो चतुर्थी विभक्ति आती है। क्लियर है ना चीजें? तो विभक्ति कितनी है? विभक्ति है टोटल सात। अब आते हैं कारक पर। कारक की अगर हम बात करें तो हिंदी में कारकों की संख्या होती है आठ और संस्कृत में कारक होते हैं आपके छः। तो संस्कृत की तो यहाँ बात ही नहीं करनी, यहाँ बात करनी है मात्र हिंदी की। तो हिंदी में कारक कितने हैं? आठ हैं। विभक्ति कितनी है? सात। विभक्ति सात क्यों है? क्योंकि आपका लास्ट वाला जो कारक है इसमें प्रथमा विभक्ति ही प्रयोग की जाती है। चलो कारक चिन्हों को देखो। पहला कारक है कर्ता, इसका चिन्ह होता है ने। तो हम इसको याद कैसे करेंगे? सीक्वेंस में चलेंगे हम। कर्ता ने कर्म को करण से यानी कि द्वारा के उसमें से जो यहाँ पर प्रयोग होगा वो द्वारा के सेंस में, या फिर आप लिख सकते हैं के द्वारा भी यहाँ पर प्रयोग हो जाता है, कभी-कभी के द्वारा भी यूज हो जाता है। तो करण से या के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में, संबंध काकी के रारी रे, अधिकरण में पे पर और संबोधन हे वो अरे। क्लियर है? अब इनको हम विभक्ति के साथ भी एक बार देख लेते हैं। देखो, प्रथमा कर्ता ने द्वितीय कर्म को तृतीया करण से या के द्वारा, चतुर्थी संप्रदान के लिए पंचमी अपादान से अलग होने के अर्थ में, षष्ठी संबंध काकी के रारी रे, सप्तमी अधिकरण में पे पर, प्रथमा ही होगी किसमें? संबोधन हे वो अरे। अब एक बार मैं क्वेश्चन आपको बता देती हूँ कि यहाँ से क्वेश्चन कैसे बन सकता है। पहला क्वेश्चन जैसे मैं आपसे पूछ रही हूँ कि करण कारक का चिन्ह बताइए, तो करण कारक का चिन्ह क्या हो जाएगा? से या के द्वारा। अब मैं आपको पूछ रही हूँ कि संप्रदान कारक में कौन सी विभक्ति प्रयोग होती है? तो संप्रदान कारक में चतुर्थी विभक्ति प्रयोग की जाती है। ऐसे अगला हमने पूछ लिया कि संबंध कारक का चिन्ह बताओ, तो काकी के रारी रे। या फिर मे पे पर जो है इसमें कौन सा कारक होगा? तो इसमें कारक होगा अधिकरण कारक। तो ऐसे पूछ लिए जाते हैं आपसे उल्टे सीधे। जैसे क्वेश्चन आप देख सकते हैं, पेड़ से फल गिरता है। अच्छा, मैं इसको एग्जाम्पल से भी एक बार इन सारे कारकों को समझा दूं। कर्ता कारक, जैसे मैंने बोला राम ने रावण को मारा, ने चिन्ह देखते ही आप समझ गए कौन सा कारक है, कर्ता कारक। ऐसे ही अगर मान लीजिए आ जाए मैंने किताब पढ़ी, तो किसने, मैंने, ने देख के समझ जाओ कौन सा कारक, कर्ता कारक। ठीक है, अब कर्म कारक की बात करते हैं। राम ने रावण को मारा, किसको मारा? रावण को मारा, कर्ता।
ने कर्म को, को कारक चिन्ह देखा, समझ जाओ कौन सा है, कर्म कारक है। ठीक है, मैं, मैं किताब को पढ़ता हूँ, तो किताब को, या फिर मैं, अम, क्या कहते हैं, पत्र को लिखता हूँ, तो वहाँ पर क्या है, कर्म कारक। ठीक है, इसके बाद आते हैं करण। करण कारक की बात करें तो मैं, मैं पेन से पत्र लिखता हूँ। पेन से यानी कि पेन के द्वारा ही तो पत्र लिख रहा है, या कलम से हो जाएगा हिंदी में कि मैं कलम से पत्र लिखता हूँ। तो जिस साधन के द्वारा काम किया जाता है वहाँ पर कौन सा होता है आपका, करण कारक होता है। ठीक है, जब हम किसी साधन से किसी कार्य को संपन्न कर रहे होते हैं तो वहाँ होता है आपका करण कारक। अब आते हैं हम किस पर, संप्रदान कारक के लिए। तो संप्रदान का अर्थ होता है के लिए। अब मतलब कि यहाँ पर है कि जिस अपेक्षा से यानी कि जिस, अम, के लिए काम किया जा रहा है। जैसे मान लीजिए कि आप पढ़ रहे हैं तो किसके लिए पढ़ रहे हैं, जॉब पाने के लिए पढ़ रहे हैं, या विद्यालय क्यों जा रहे हैं, पढ़ाई करने के लिए जा रहे हैं। तो जहाँ के लिए आपको चिन्ह देखने को मिलेगा वहाँ पर क्या हो जाएगा, संप्रदान कारक। जैसे मैं पढ़ने के लिए विद्यालय जाता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर वो के लिए के सापेक्ष में क्या आ जाएगा, या फिर ऐसे दान देने के अर्थ में भी आपका कौन सा कारक प्रयोग किया जाता है, संप्रदान कारक किया जाता है। मैंने भिक्षुक को भिक्षा दी, तो यहाँ पर भले ही को वर्ड आ रहा है, यहाँ पर एक चीज़ और लिख लेना, को भी प्रयोग करते हैं यहाँ पर, ठीक है, दान देने के अर्थ में जब को आ जाए तो वहाँ कौन सा कारक होगा, संप्रदान कारक होगा। क्लियर, ठीक है, यानी कि जिस चाह के लिए आप कोई काम कर रहे होंगे तो वहाँ के लिए आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद आते हैं अपादान कारक, अलग होने के अर्थ में। जैसे हमने बोला हिमालय से गंगा निकलती हैं, गंगा कहाँ, हिमालय से अलग हो गई ना, तो वहाँ पर कौन सा कारक हो जाएगा, अपादान कारक। पेड़ से फल गिरता है, पेड़ से फल क्या हो गया, अलग हो गया, टूट के अलग हो गया ना फल, तो वहाँ कौन सा कारक, अपादान कारक। विभक्ति कौन सी, तो विभक्ति हो जाएगी पंचमी विभक्ति। ठीक है, इसी प्रकार पेड़ से पत्ते गिरते हैं, कौन सा कारक, अपादान विभक्ति पंचमी। ठीक है, अगला देखिए संबंध कारक। ये जो संबंध कारक है ना, संस्कृत में इसको कारक ही नहीं माना जाता, क्योंकि ये एक ऐसा कारक है जो संबंध बताता है कर्ता का कर्ता के साथ में। ठीक है, क्रिया से इसका रिलेशन नहीं होता, इसीलिए इसको संस्कृत में हम कारक में गिनते ही नहीं हैं। तो इसका देख लो, जैसे राम का पुत्र, ठीक है, राम के पुत्र कौन, लवकुश हैं, तो राम का काकी के मिल गया, वैसे समझ जाओ कौन सा कारक, संबंध, विभक्ति कौन सी, षष्ठी। ठीक है, राम दशरथ के पुत्र थे, तो दशरथ का पुत्र काकी के मिल गया ना, तो यहाँ इस संबंध को बता रहे होते हैं। अब अगला आता है अधिकरण कारक। अधिकरण कारक का चिन्ह होता है मेपे पर, तो यहाँ पर आप मान लीजिए आसन टाइप का होगा, वृक्ष पर चिड़िया बैठी हैं, किस पर बैठी हैं, वृक्ष पर, पर देख के ही समझ जाओ कि कौन सा कारक है, अधिकरण कारक, और इस कारक का वो विभक्ति कौन सी, सप्तमी विभक्ति। ठीक है, अ, मैं, अ, मैं सिंहासन पर बैठा हूँ, सिंहासन पर कौन सी विभक्ति, अधिकरण कारक और सप्तमी विभक्ति। उम्मीद है आपको यहाँ से समझ में आ गई होंगी चीज़ें काफ़ी सारी।
चलिए तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्या रहेगा आपका? नेक्स्ट यहाँ पर देख लीजिएगा, पेड़ से फल गिरता है, कौन सा कारक है? अपादान कारक है। संप्रदान कारक के लिए किस विभक्ति का प्रयोग करते हैं? चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। कारक किसे कहते हैं? लिख ही लेंगे, जिनका क्रिया से सीधा संबंध होता है उनको कारक कहते हैं, और नाम और उनकी विभक्ति लिख लीजिएगा। 2019 में क्वेश्चन आया हुआ है। ऐसे ही एक और मैं यहाँ से आपसे पूछ लेती हूँ कि करण कारक में, करण कारक में कौन सी विभक्ति प्रयोग होती है? तो करण कारक में कौन सी विभक्ति होगी? प्रथमा कर्ता ने द्वितीय कर्म को तृतीया कर्म करण से, वो कर्म में होती है, करण में होती है तृतीया विभक्ति। ऐसी अगर आपसे पूछा जाए कि अलग होने के अर्थ में कौन सा कारक प्रयोग होता है, अलग होने के अर्थ में, तो अलग होने के अर्थ में कौन सा कारक कारक प्रयोग होता है? अपादान कारक। और अपादान कारक की विभक्ति कौन सी होती है? तो प्रथमा कर्ता ने द्वितीय कर्म को तृतीया करण से या के द्वारा चतुर्थी संप्रदान के लिए पंचमी अपादान से अलग होने के अर्थ में। तो कौन सी विभक्ति हो रही है यहाँ पर? विभक्ति भी साथ में आपको पता होनी चाहिए, पंचमी विभक्ति है। ठीक है, अब यहाँ पर और देख लीजिएगा, इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन मैं आपको बता देती हूँ। अगला क्वेश्चन कि क्वेश्चन है यहाँ पर अगला कि राजा सेवक को कंबल देता है, राजा सेवक को कंबल देता है, तो यहाँ पर बताइएगा कंबल देता है तो सेवक को में कौन सा कारक है? अंडरलाइन करके आएगा सेवक को में कौन सा कारक है। तो बताओ, मैंने भी जस्ट बताया कि दान देने के अर्थ में कौन सा कारक होता है? संप्रदान कारक, यानी कि चतुर्थी संप्रदान के लिए। तो कौन सा कारक यहाँ पर रहेगा? चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी, और कारक भी यहाँ लिख देती हूँ, कौन सा कारक रहेगा? संप्रदान कारक। ठीक है, याद रखना संप्रदान कारक। एक क्वेश्चन और पूछ रही हूँ मैं कि ये बताइएगा कि से या फिर के द्वारा, से या के द्वारा किसका कारक चिन्ह है? ठीक है, से या के द्वारा किस कारक का कारक चिन्ह है? तो बताओ किसका कारक चिन्ह है? ये है आपका, देखो प्रथमा कर्ता ने द्वितीय कर्म को तृतीया करण से या के द्वारा, तो कौन सा कारक है? करण कारक है। और विभक्ति यहाँ पर कौन सी होगी? विभक्ति होगी तृतीया। मैं दोनों साथ साथ क्यों कर रही हूँ कि आपसे हर प्रकार से क्वेश्चन पूछ लेते, उल्टा सीधा भी, ठीक है ना। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। और एक और एक आध और देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे बोला कि बच्चे या विद्यार्थी बस से स्कूल जाते हैं, बच्चे बस से स्कूल जाते हैं, तो बताओ यहाँ पर इसमें बस से में क्या कौन सा कारक है? तो बस से कर्ता ने कर्म को करण से या के द्वारा, तो कौन सा कारक रहेगा यहाँ पर? करण कारक रहेगा। कौन सा कारक रहेगा? करण कारक। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। ठीक है, ऐसे मान लीजिए एक और मैं आपको दे दूं कि मास्टर जी कुर्सी पर बैठे हैं। मास्टर जी कुर्सी पर बैठे हैं। किस पर बैठे हैं? कुर्सी पर। तो बताओ मेपे पर किसका चिन्ह है? कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में अधिक सॉरी संबंध काकी के रारी रे अधिकरण मेपे पर। तो क्या रहेगा यहाँ पर? अधिकरण रहेगा। कौन सा कारक रहेगा? अधिकरण कारक रहेगा। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गई होंगी चीज़ें। एक चीज़ और ध्यान रखना, अगर कहीं आपसे ये पूछ लिया गया कि परिसर्ग, ये बोला, ये बोले कि कर्म कारक का परसर्ग बताइए, तो कारक चिन्हों को ही हम क्या बोलते हैं? परसर्ग के नाम से भी जानते हैं। तो अगर परसर्ग लिख के आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना, कारक चिन्ह को ही क्या बोला जाता है? परसर्ग बोला जाता है। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी क्लास। अब इसी से जुड़े हुए आपके समास हैं जिसको मैं नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कराऊंगी। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye, take care.